हेलो फ्रेंड्स वेलकम इन मा यूट्यूब चैनल आई होप आप सब भी अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में हम चानेंगे कि करना है और थोड़ी इंफोर्मेशन उसके एक्साम के बारे मिलेंगे कि एक्साम का पैटर्न क्या रहेगा टाइमिंग क्या रहेगी मार्क्स कितने होंगे एक्सेक्टरा चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं आप इस वीडियो के लास तक देखेगा सबसे पहले हमें पर क्लिक करना है सरकाई रिजल डॉट कॉम पर दैन हमें नीचे जाना है एडमिट कार्ड की रो में सबसे लास्ट यहां आप देख सकते हैं आई बी सिक्रेटी असिस्टेंट एडमिट कार्ड इस लिंक पर हमें क्लिक करना है दैन नीचे जाना है अब आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड एडमिट कार्ड लिखकर आ रहा है इसके सामने क्लिक यह लिखा है हमें इसी लिंक पर क्लिक करना है दैन हमारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा यहाँ पर हमें अपना रेस्टेशन नंबर डालना है दैन डीट ऑब बर्ड डालनी है फिर सर्च करना है तो चलिए डालते हैं देखे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर डाल लिया है अब सर्च करते हैं देखे फ्रेंड्स यहाँ पर डाउनलोड हो गया है आप अगर प्रेंट करना जाते हैं तो साइट से इस पर प्रेंट करके आप इसका प्रेंट निकाल सकते हैं अब देख सकते हैं एक्साम 17 फैप को है संदे वाले दिन है साड़े 10 से साड़े 12 के पीच है चलिए अब एक्साम के बारे में थोड़ी इन्फोर्मेशन लेते हैं देखे फ्रेंट्स मैंने यहाँ पर इसका ऑफिशेल नोटिफिकेशन ओपिन कीए हैं अफिशेल नोटिफिकेशन में 34 एक्साम 180 थीय हुए हैं आपने फॉर्म फिल करते समय जो exam center select किया होगा वही आपका exam center होगा चलिए friends अब देखते हैं exam में क्या आने वाला है तो यहाँ पर 4 number point में आप देख सकते हैं Tire 1 exam के बारे में दिया हुआ है कि इसमें क्या आएगा यहाँ पर general awareness के 40 questions आएंगे जिसमें general awareness means current of year and GK के question include होगे then quantitative aptitude के 20 questions आएंगे means math के 20 questions आएंगे then logical analytical ability means reasoning के 20 questions आएंगे then आपके English language के 20 questions आएंगे means आपके total question 100 हो गए हैं आपके total marks भी 100 हो गए हैं and exam duration 2 hours हो गई है तो यही information देनी थी friends आपको अगर आपको यह information अच्छी लगी होई helpful लगी हो तो मेरी वीडियो को like करिएगा आपके like करने से मुझे ऐसी ही more videos बनाने के लिए motivation मिलता है और मेरी वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिएगा ताकि उन्हें भी यह information मिल सके और मेरे चैनल को subscribe करके जरू चाहिएगा Thank you friends, bye bye